आप अक्सर सुनते हैं कि बंगाल में किसी पर देसी बंब चला तो किसी पर पेट्रोल बंब फेंका गया वहाँ पर बंब आरूद से नीचे बात नहीं होती सवाल ये है कि बंगाल में ये बंब आरूद आता कहां से है बंगाल में बंबारूद के डीलर कौन है और कितनी आसानी से वहाँ बंबारूद मिल जाता है हमारी Special Investigation Team ने जमीनी पड़ताल की है हम पश्चिम बंगाल के तीन जिलों में गए वहाँ पर ऐसे लोगों से मिले जो बंगाल के उस बंबाजार का हिस्सा है जो हिंसक राजनीती में फल फूल रहा है फल सबजियों की तरह कैसे बंबिक रहे हैं घरों में बैठकर आसानी से कैसे लोग बंब की ओर्डर ले रहे हैं जैसे कपड़े की दुकान चलाने वाले भी बंब की सेल लगा कर बैठे हूं कैसे जंगलों के अंदर बंब की फैक्टरियां चल रही हैं बंगाल की राजनीती करने वाले आज बंगाल का ये विस्फूटक सत्य देखने की क्षमता रखें अच्छा इतना है स्वांग है तो अभी से माल का लिए लिक्षान का टाइम में लेगी है माल का रेट वरेगा माल चिक्टाक नहीं होगा अभी इस इस साल में तो दोनों पाटिए बंगाल में बंगाल का वो विस्फूटक सच है जो आज तक की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम आपके सामने लेकर आई है हाटल आना बहुत मा का आवाज होगा और बहुत तेज होगा को पिस एए तोरल कितना पीस है? बिस पिस साल बंगाल आपके लंगाल माल बंगाल दिया पर लोग हैं जो बंगाल में खुद बंगाल में खुद बंगाल की चलती फिरती फैक्टरी है और जिनका बंगाल में कभी मंदा नहीं होता हम नौर्थ 24 परगना में ऐसे यक शक्स तक पहुंचे हैं पीज में कि इस सब्से विद्यार करें रहा है है चार देन मुझे उसमें जादे चाहिए भागना इन बादे एक हम इतना बड़ खिर में बनाने चाहिं पर दो ओदूधा इतना बड़ अटना बादा बड़ सब्सक्राओ नेक्राय कर दोदेना रहा हैंуск 120 बम का ओर्डर सिर्फ चार दिन में तैयार और बम भी ऐसा कि कोई दिवाली के पटाखे नहीं जान लेने वाला मकान तक उड़ा देने वाला नट बोल्ड कीलों वाले बम कितना भी खतरनाक बम चाहिए वो बन कर मिल जाएगा कितने भी बम का ओर्डर दीजिए वो भी मिल जाएगा सेंपल देखिए ओर्डर दीजिए बंगाल में इलेक्शन का टाइम है तो इस वक डिमांड भी ज्यादा है और रेट भी ज्यादा दूसरी मीटिंग में ही शाहजा ने बम का प्राइस डबल कर दिया रिस्क तो ये भी समझते हैं इसलिए उन्हीं से बम का ओर्डर लेते हैं जो जान पहचान वाले होते हैं शाह जहां का दावा है कि हर पार्टी और नेता उनके पास आते हैं आप इस दूसरे शक्स से मिली है दर्श्र 24 परगना में हम वर्म डीलर के पास पहुँचें इसका नाम शिवम है जो सिर्फ देशी बम बनाने में ही नहीं बंदूक और लेंड माइन तक सप्लाई करने के दावे करता है शिवम नाम के शक्स ने एक बंब का रेट 130 रुपए लगाया और ये भी दावा किया कि पुलिस को सब पता होता है इलेक्शन के टाइम पर उनके पास हजार पीस का ओर्डर भी आ चुका है माल करना थो अभी से माल करना थो अभी से माल कालिए इस साल में तो दोनों पाटियों करक करक लाव दाए लगाया बन्गाल के इस बम बाजार की सीक्रेट इन्विस्टिगेशन में हम बर्धमान जिले में पहुँचे जहां हमें शफीक नाम का ये शक्स मिला इसने बम के अंदर पारूत के हिसाब से हमें रेट बताया एक बम का कितना पैसा पुरेगा एक बम का आपका पैसा जितना माल देगा उसका दाम पड़ेगा एक माल का देगा पांसो चार्सो तीनसो जितना माल देगा उसका दाम अगर मत अच्छा वालो चाहिए होगा तो कितना पांसो अगा ज्यादा इनके पास पहले से ही बम तयार होते हैं बस इन्हें ओर्डर का इंतजार होता है शफीक ने तो हजार रुपए में ग्रेनेट तक की सप्लाई के दावे कर दिये पहले तक की सब्सक्राइब दावे कर दियेगा यानि बम, बंदूक, लेंडवाइन बारूद और ग्रनिट तक सबकी बंगाल के इस बम बाजार में सीक्रिट से लगी हुई है ऐसे में राजनीतिक हिंसा वाला कल्चर आखिर खत्म कैसे होगा